Hello everyone, आज हम बनाएंगे ठंडी के सीज़न में खाने की मज़ा आ जाए ऐसी हेल्दी, टेस्टी और न्यूट्रिशियस palak corn khichdi. बहुत ही सिंपल रेसिपी है, एक रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी है, ज़्यादा ऑर्डर किए जाती है। लास्ट में उसके ऊपर जो घी और गार्लिक का तड़का लगाया जाता है उससे ये रेसिपी की बात ही कुछ और बन जाती है। इस वीडियो में मैं आपके साथ पापड़ चूरी की रेसिपी भी शेयर करने वाली हूँ। एकदम सेटिस्फाइंग और वन पॉट मील बनाना शुरू करते हैं। खिचड़ी बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल में आधा कप मूंग दाल ले रही हूँ और साथ में एक चौथाई कप चावल लेंगे। यहाँ पर मैं दाल का माप ज़्यादा ले रही हूँ। दाल और चावल का रेशियो आप आपके हिसाब से एडजस्ट करें। बासमती चावल ले रही हूँ, आप कोई भी वैरायटी के चावल ले सकते हो। अच्छी तरह से मिला लेंगे और दो से तीन पानी से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद लगभग आधा घंटा पानी में भिगो कर रखेंगे। भिगोने से खिचड़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। आधा घंटा हो गया है, पूरा पानी निकाल लेंगे और प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ में ही उसमें एक टीस्पून जितना नमक ऐड कर लेंगे और एक टीस्पून के करीब हल्दी का पाउडर डालेंगे। डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। तो ये मेज़रमेंट के हिसाब से डेढ़ कप पानी आपको ऐड करना है। मिक्स कर लेंगे और मीडियम गैस की फ्लेम पर तीन विसल लगा लेंगे। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पालक लिया है, अच्छी तरह से साफ़ करके वॉश कर लिया है। साथ में एक कप स्वीट कॉर्न लिए हैं। आप आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग पालक और कॉर्न का माप कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब तक दाल चावल पक रहे हैं तब तक हम पालक को ब्लांच कर लेते हैं। एक पैन में तीन कप पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। पालक को इसमें डाल देंगे, उसे हमें ब्लांच ही करनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पालक को सॉफ्ट और श्रिंक करना है। पालक का कलर एज it is रहे इसके लिए कुक हो जाने के बाद उसे आइस कोल्ड वाटर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे ताकि उसकी प्रोसेस स्लो हो जाए। ये स्टेप करने से खिचड़ी का कलर एकदम ग्रीन रहेगा। अब वही पानी में एक कप स्वीट कॉर्न डाल देंगे और उसे तीन मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। अभी जो मार्केट में कॉर्न मिल रहे हैं वो काफ़ी टेंडर होते हैं, तो सिर्फ तीन मिनट में ही ये बॉईल हो जाएंगे। इस तरह से कॉर्न भी बॉईल हो चुके हैं, उसे निकाल कर साइड में कर लेते हैं। अब पालक की पेस्ट रेडी कर लेते हैं। इसके लिए चॉपर में हरी मिर्च डालेंगे और साथ ही में अदरक को भी डाल देंगे। मिर्च आप तीखी वाली पसंद करें। सात से आठ लहसुन की कलियाँ को डालेंगे और ब्लांच की हुई पालक को डाल दें। तो इसकी पेस्ट बनकर रेडी हो गई है। पेस्ट का कलर आप देख सकते हैं एकदम ग्रीन हो रहा है। कुकर भी ठंडा हो गया है, तो खिचड़ी को भी चेक कर लेते हैं। खिचड़ी अच्छे से रेडी हो गई है। यहाँ पर हमें खिचड़ी को छोटी नहीं बनानी है, थोड़ी सी स्टिकी रखनी चाहिए तो ही खाने में मज़ा आएगा, वरना आप पुलाव खा रहे हैं ऐसी फील आएगी। अब खिचड़ी को भी एक तीखा और चटपटा तड़का लगा लेते हैं। इसके लिए एक पैन में दो से तीन टेबलस्पून जितना घी डालेंगे। घी गर्म हो जाए इसमें डालेंगे दो तेज पत्ता, आधा टीस्पून जीरा डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड करेंगे। एक बड़ी चम्मच काली मिर्च के दाने को ऐड करेंगे। ज़रूर से ऐड करना, खिचड़ी का पूरा टेस्ट चेंज हो जाएगा। तीन हरी मिर्च को बारीक कट करके ली है। छः से सात करी पत्ता डालेंगे। तड़के को कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे। अब इसमें मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक कट करके लिया है और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए उसे फ्राई कर लेंगे।
चार मिनट हो गई है, प्याज अच्छी तरह से ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब एक टमाटर को बारीक कट करके डालेंगे, उसे हमें सॉफ्ट करना है। दो से तीन मिनट में ये अच्छी तरह से मैशी हो गया है। तो अब हमने जो पालक की पेस्ट बनाकर रखी थी वो भी ऐड कर लेंगे। इसे भी टमाटर और प्याज के साथ मिक्स करके घी सेपरेट हो जाए तब तक कुक होने देंगे। ये रेसिपी में आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। घी सेपरेट हो गया है तो बॉइल्ड स्वीट कॉर्न भी ऐड कर देंगे, मिक्स कर लेंगे और सिर्फ एक मिनट उसे कुक होने देंगे। अब अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद चॉपर में थोड़ा सा पानी डालकर रिंस करके वो भी डाल देंगे, ताकि ऊपर से हमें नॉर्मल पानी ऐड ना करना पड़े। ज़रूरत पड़े तो आप ज़्यादा पानी यूज़ कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे। खिचड़ी पतली ज़्यादा चाहिए तो पानी का ज़्यादा यूज़ करें। आधा टीस्पून नमक ऐड करेंगे, साथ में आधा टीस्पून गरम मसाला डालें। मैं यहाँ पर किचन किंग मसाला ऐड कर रही हूँ। इसका टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट जैसा आता है, पर आपके पास नहीं है तो नॉर्मल गरम मसाला भी ऐड कर ले। खिचड़ी को ऐड कर देंगे, एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मैंने पहले से ही इनफ ग्रेवी रखी है, पर आपको पानी ऐड करने की ज़रूरत लगे तो पानी को थोड़ा गर्म करके ही डालें। हमें यहाँ बिल्कुल पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी है। ये खिचड़ी थोड़ी लिक्विड ही रखेंगे तो ही खाने का मज़ा आएगा। और जब आप सर्व करने वाले होंगे तभी भी खिचड़ी गाढ़ी नहीं होगी, उसकी कंसिस्टेंसी और थिकनेस एकदम परफेक्ट रहेगी। तो अब हमारी खिचड़ी रेडी है। तो अभी हम पापड़ चूरी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन पापड़ को फ्राई करके लिया है। आप रोस्ट किए हुए पापड़ भी ले सकते हैं। इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। यदि आप रोस्टेड पापड़ का यूज़ कर रहे हैं तो उसके टुकड़े हो जाने के बाद एक टेबलस्पून तेल ऐड कर लें। दो टेबलस्पून बारीक कट किया हुआ प्याज डालेंगे। एक टेबलस्पून बारीक कट किए हुए टमाटर को ऐड करेंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे। रोस्टेड क्यूमिन सीड्स का पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च अपने तीखेपन के हिसाब से ऐड करें और लास्ट में लेमन जूस ऐड कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो ये लीजिए हमारी टेस्टी चटपटी पापड़ चूरी रेडी है। हम यहाँ पर नमक नहीं ऐड कर रहे हैं क्योंकि पापड़ में ऑलरेडी नमक होता है। अब झटपट से खिचड़ी को तड़का दे देते हैं। तो उसके लिए एक पैन में एक टेबलस्पून घी डालेंगे। घी गर्म होते ही छः से सात लहसुन की कलियाँ डालेंगे और उसे गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक फ्राई करना है। हल्का ब्राउन कलर हो गया है तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और एक टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। मिर्ची का पाउडर डालने के टाइम पर गैस की फ्लेम को बंद रखें, नहीं तो हमारा पूरा जो मिर्ची का पाउडर है वो जल जाएगा। और जल्दी से हमने जो खिचड़ी बनाई थी उसके ऊपर पोर कर देंगे। जब सर्व करेंगे तब थोड़ा-थोड़ा तड़का खिचड़ी के ऊपर डालकर सर्व करो। गरम-गरम खिचड़ी दही और पापड़ चूरी के साथ सर्व करेंगे। एक बार ज़रूर से ट्राई करें। वन पॉट मील है, साथ में हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and thanks for watching.